हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुखी होंगे और अपना पूरा पूरा ध्यान रख रहे होंगे। दोस्तों, आपकी प्रेगनेंसी रुक चुकी है, ये आप खुद भी जांच कर सकती हैं और ये काफ़ी आसान होता है। अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेती हैं तो आसानी से आप जान जाएंगे कि प्रेगनेंसी रुकी है या नहीं, इसका चेकअप कैसे करना है। पहले के ज़माने में जो धाई माँ हुआ करती थी वो खुद ही चेक करके बता दिया करती थी कि आप प्रेग्नेंट हो चुके हो या नहीं। पहले के ज़माने में कोई भी प्रेगनेंसी किट नहीं हुआ करती थी। तो आइए गाइज़ अब देख लेते हैं वो सीक्रेट जानकारी के बारे में, कैसे आप जानेंगे कि आप प्रेग्नेंट हो चुके हैं। दोस्तों, जैसे ही आपका ओव्यूलेशन होता है उस दौरान अगर आप रिलेशन मेंटेन करती हैं तो, तो ओव्यूलेशन के दौरान जो एग रिलीज हुआ होता है वो स्पर्म से मिलकर फर्टिलाइज होता है और वो फर्टिलाइज एक जायकॉट बन जाता है और फैलोपियन ट्यूब से होता हुआ यूट्रस की बॉल पर चिपक जाता है। तभी से आपको कुछ लक्षण दिखाई देना शुरू होते हैं, आपकी बॉडी में चेंजेस आते हैं। तो गाइज, इस दौरान अगर आपको कुछ लक्षण दिखाई देते हैं, आपकी बॉडी में कुछ चेंजेस दिखाई देते हैं, तभी आपको ये टेस्ट करना है। इस दौरान आपको थकान महसूस होगी, आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा थकी थकी महसूस होगी या फिर आपको खाने पीने की इच्छा बिल्कुल भी नहीं होगी। आपके पेट के निचले हिस्से में, लेफ्ट साइड में या राइट साइड में या मिडिल साइड में कहीं भी आपको दर्द सा फील होगा, तभी आपको बच्चेदानी का ये चेकअप करना है। ये राइट टाइम होता है बच्चेदानी का चेकअप करने के लिए और जानने के लिए कि आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं। दोस्तों, अपने वजाइनल एरिया को चेक करने के लिए, अपनी प्रेगनेंसी को चेक करने के लिए जब आप वजाइना में फिंगर इंसर्ट करेंगे उस वक्त आपको अपनी वजाइनल एरिया में थोड़ा हार्डपन महसूस होगा। आपकी फिंगर अगर पूरी इंसर्ट हो जाती है तब आपने प्रेगनेंसी कंसीव नहीं करी है, लेकिन जब आप प्रेगनेंसी कंसीव कर लेते हैं तब आपकी फिंगर इंसर्ट नहीं हो पाती है। पूरी फिंगर इंसर्ट करने में आपको प्रॉब्लम होती है। अंदर जो आपको यूट्रस समझ में आता है वो भी बहुत हार्ड सा समझ में आता है। अगर आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है तब आप अपने बच्चेदानी को आसानी से टच नहीं कर पाएंगे और टच भी करेंगे तो वो बहुत मुलायम महसूस होती है। लेकिन अगर आपने कंसीव नहीं किया है तब वो आसानी से टच भी हो जाएगी और हार्ड महसूस होगी। ये बहुत ही पुरानी प्रक्रिया है दोस्तों, इससे आप आसानी से चेकअप कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो चुके हैं या नहीं। दोस्तों, इस मेथड के द्वारा कई सालों से लेडीज़ें अपनी प्रेगनेंसी का पता लगा रही हैं और ये कारगर भी है। तो आप भी अपनी प्रेगनेंसी का पता लगाना चाहती हैं तो इस मेथड के द्वारा लगा सकती हैं। Thank you so much for watching.